Hello friends.
Friends, मैं हूं अमिता और मेरे चैनल Amita Cooksfood में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूं dosa. इसे मैं नारियल की चटनी और सांभर के साथ सर्व करूंगी। सांभर जिसकी वीडियो मैं अपने चैनल पे पहले ही डाल चुकी हूं और इसकी लिंक मैं वीडियो के लास्ट में डाल रही हूं। batter की रेसिपी मैं पिछले वीडियो में डाल चुकी हूँ और उसी batter से मैं dosa बनाने वाली हूँ। इसकी लिंक भी वीडियो के लास्ट में मैं डाल रही हूँ, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। Dosa बनाने के लिए मैं कुछ tips देने वाली हूँ जिससे आपका भी dosa बहुत बढ़िया और क्रिस्पी बनेगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो फिर चलिए हम बनाना शुरू करते हैं।
हमने यहाँ लिया है batter. ये वही batter है जिसकी रेसिपी हमने पिछले वीडियो में डाला था। हम उसी batter का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ dosa बनाने के लिए। इसमें हम एक चम्मच चीनी डालेंगे और आधा चम्मच नमक डालेंगे, या फिर नमक अपने अनुसार डाल सकते हैं। चीनी से dosa
dosa का कलर बहुत ही बढ़िया आता है, इसलिए हम चीनी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब batter को हम मिला लेंगे। batter को ज़्यादा पतला नहीं करना है, जैसा batter दिख रहा है वैसा ही batter रखना है, इससे ज़्यादा batter को पतला नहीं करना है। इसे दो से तीन मिनट मिलाने के बाद इसे दस मिनट ढक के छोड़ देना है ताकि batter अच्छे से सेट हो जाए और दस मिनट के बाद इससे dosa बनाना है। तब तक हम इसके लिए आलू मसाला बनाकर तैयार कर लेंगे। गैस पर पैन चढ़ा कर रखा था, पैन गर्म हो गया है, इसमें ऑयल डाले हैं, ऑयल भी गर्म हो गया है। तब इसमें हम राई डाल दिए हैं। राई थोड़ा चटक जाए तो उसके बाद हरी मिर्च कट करके डाल दें।
उसके बाद करी पत्ता डाला है। फिर इसमें एक चम्मच चना दाल डालना है।
उसके बाद इसे हल्का भून लें दस सेकेंड तक, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है इसे। फिर हमने एक प्याज लिया है जिसे पतला पतला कट कर लिया है, उसे इसमें डालना है। उसके बाद इन सबको एक मिनट तक भून लें, इससे ज़्यादा इसे ना भूनें। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। सबसे पहले आधा चम्मच हल्दी डालना है, आधा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, उसके बाद एक चम्मच नमक डाला है। फिर हमने आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर का इस्तेमाल किया है और इन सबको थोड़ी देर भून लें। अब हमने तीन बॉयल आलू लिया है जिसे हमने पहले ही बॉयल कर लिया था।
इसे ऐसे ही मैश कर लेना है, इससे ज़्यादा इसे मैश नहीं करना है। बस इसमें डाल देना है और इसे एक से दो मिनट तक भून लेना है, इसे ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, ये ऑप्शनल है, इससे कलर बहुत बढ़िया आता है इसलिए हमने इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमारा आलू मसाला तैयार हो चुका है और इधर 10 मिनट भी हो चुके हैं, तो batter भी रेडी है। तो अब हम डोसा बनाने की प्रोसेस में चलते हैं। हमने गैस पे नॉन स्टिक तवा चढ़ाया है और फ्लेम को बिल्कुल धीमी रखा है। फ्लेम को बिल्कुल धीमी रखना, इस बात को हमेशा ध्यान रखें। जब तवा गर्म हो जाए तो ऑयल से इसे चिकना कर लें, बिल्कुल इस तरह से। आप सेम प्रोसेस लोहे के तवे पे भी अप्लाई करें। अब इसमें ढेर सारा पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। फ्लेम को हमने लो ही रखा है। आप देख सकते हैं कि हमने कितना सारा पानी इसमें डाला है ताकि तवा अच्छे से ठंडा हो जाए। इसमें जो एक्स्ट्रा पानी था उसे हमने बाहर फेंका है। अब इसे tissue paper से या कॉटन कपड़े से अच्छी तरह से इसे क्लीन कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें batter डालेंगे और इसे धीरे-धीरे राउंड राउंड शेप में फैलाएंगे। आप इसे देख सकते हैं, बिल्कुल इस तरह से धीरे-धीरे फैलाएं। आपको ऐसा लगे कि batter कुछ एक्स्ट्रा है तो आप इसे ऐसे निकाल भी सकते हैं। ऐसे निकालने में हाथ थोड़ा जल भी सकता है तो आप स्पून का इस्तेमाल करें या किसी और चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं निकालने के लिए। <laughs> अभी हमने फ्लेम को लो रखा है। जब batter ऊपर से सूखने लगे तो फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। अगर आप लोहा के तवा इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे अच्छी तरह से तवा को वॉश करें और उसके बाद धीमी आंच पर सेम प्रोसेस से बनाएं। तवे को चिकना करने के लिए आप आधे कटे प्याज की सहायता भी ले सकते हैं। प्याज को तेल में डुबोकर तवे पर तेल लगाने से डोसा क्रिस्पी बनता है। अगर लोहे के तवे पर इतना करने के बाद भी डोसा चिपकता है तो तवे पर थोड़ा गेहूं का आटा छिड़क दें और उसे अच्छी तरह से साफ कर लें तो आपका तवा सही हो जाएगा। नॉन स्टिक तवे पर भी अगर डोसा चिपकता है तो ये सेम tips को अपनाएं तो आपका डोसा सही बनने लगेगा। अब ये देखिए ऊपर से batter सूख गया है। अब इसमें हम ऑयल या घी का इस्तेमाल करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये हल्का रेड रेड भी दिखने लगा है। इसे चारों साइड घुमाकर भी आप पका सकते हैं। अब हम इसमें घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं या बटर भी लगा सकते हैं। ये ऊपर से और साइड साइड से सभी जगह से थोड़ा सा डाल दें।
और ये देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर ये दिख रहा है।
अब इसमें हम आलू मसाला जो बनाए थे वो इसमें डाल देना है और इसे थोड़ा फैला लेना है। डोसा को धीरे धीरे फोल्ड करेंगे। इसे एक साइड से धीरे धीरे फोल्ड करना है। ये देखिए, वाह, ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है डोसा का, कितना क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार हुआ है हमारा। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर आया है, कितना बढ़िया दिख रहा है और बिल्कुल एक क्रिस्पी है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से बाकी बचे हुए जो डोसा के batter है उससे डोसा हम बना लेंगे। फिर से वही पहले ऑयल से चिकना करना है, फिर पानी डालकर इसे ठंडा करना है। उसके बाद इसे tissue paper से अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। फिर batter डालकर इसे पतला कर देना है और जब डोसा हो जाए तो फिर इसे प्लेट में निकाल लेना है। ये आप देखिए, ये दूसरा डोसा है और इसका भी कलर कितना बढ़िया आया है। इसे मैं प्लेन डोसा निकाल रही हूँ, इसे मैं आलू मसाला नहीं डाली हूँ और इसे ऐसे ही निकाल रही हूँ और इसका भी कलर कितना बढ़िया आया है, ये आप देख सकते हैं। तो इसे भी प्लेट में निकाल लिया है और बाकी बचे हुए batter का इसी तरह से बना देना है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया सा डोसा बन रहा है हमारा। तो आप भी इस प्रोसेस को ज़रूर फॉलो करें और बढ़िया सा क्रिस्पी सा डोसा बनाकर ज़रूर खाएं। सर्व किया है नारियल की चटनी और सांभर के साथ, बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल में, और खाने में भी ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।